Hello friends, welcome to my channel Sheela's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ आलू और साबूदाने की पापड़। होली नज़दीक आ गई है और होली बिना पापड़ के अधूरी होती है। हम तरह तरह के पकवान बनाते हैं, लेकिन उसमें पापड़ ज़रूर बनाते हैं। तो इसलिए आज हम पापड़ बनाएँगे और चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, मैं एक छोटी सी कटोरी में एक कटोरी यहाँ पर मैं साबूदाना ली हूँ और इसको दो घंटे पहले हमने पानी में डाल दिया था भीगने के लिए और ये अच्छी तरह से भीग चुका है, फूल गया है। इसको मैं साइड में रखती हूँ और दो आलू ले लेती हूँ। दो आलू को मैं छील ली हूँ, यानी कि इसके सारे छिलके मैंने निकाल दिए हैं। अब हम इसको पीसेस में कट कर लेंगे। तो मैं पतले पतले बारीक बारीक पीसेस इस तरह से काट के इसे रेडी कर लेती हूँ ताकि हमें इसे मिक्सर जार में पीसना है, इसलिए मैं छोटे छोटे पीसेस इसके कट कर रही हूँ। तो दोनों आलू को मैं पीसेस कट करके यहाँ पर रेडी कर लेती हूँ और इसको हम पानी में डाल देंगे ताकि ये काले ना पड़े। जब भी आप आलू को काट के रखिए, उसको पानी में ही डाल के रखिए, नहीं तो बहुत जल्दी वो काले पड़ जाते हैं। मैंने यहाँ पर पानी में नहीं डाला है, लेकिन बहुत ही जल्दी इसको फटाफट काट करके पानी में डालूँगी। तो देखिए, काट लिया है हमने और इसको मैं लेकर जा रही हूँ पानी में डाल के रखूँगी दो मिनट के लिए और इसको अच्छे से वॉश कर लूँगी। उसके बाद हम इसे पीसेंगे। तो एक मिक्सर के जार लिया है मैंने और उसके अंदर मैं साबूदाने को डाल रही हूँ। तो पहले इसमें साबूदाने डाल लेती हूँ, उसके बाद धो करके आलू को मैं इसके अंदर डाल दी हूँ। अब सभी चीज़ों को मैंने डाल लिया है आलू और साबूदाने को। अब हमें इसे पीसना है, तो चलिए हम पीस के लेके आते हैं। और ये देखिए, ये पीस चुका है। तो बहुत महीन बारीक पीसना है पानी डाल करके। और देखिए यहाँ पर दो से दो कटोरी मैंने पानी डाला था, जिस कटोरी से मैंने साबूदाना लिया था, और ये पीस चुका है। अब देखिए एक पतीला लेंगे और उस पतीले के अंदर मतलब गहरा बर्तन लेंगे जिसमें हमें इसे पकाना है। और उसी कटोरी से मैं यहाँ पर, अभी तो मैं सात कटोरी पानी डालूँगी इसके अंदर, बट मैं यहाँ पर मतलब टोटल पानी आपको बताऊँ तो मैं इस कटोरी से दस कटोरी पानी, आठ से दस कटोरी डाल दूँगी और उतने में ये पूरा को पकाना है। तो उस पानी में मैं ये साबूदाना और आलू के पेस्ट को डाल रही हूँ और इसको डाल करके इस तरह से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करके हम इसको लेकर चलते हैं गैस की तरफ और इसको हम पकाएंगे। तो देखिए अभी हमने सात से आठ कटोरी इसके अंदर पानी डाला है और बीच में मैं डालूंगी। तो देखिए गैस के ऊपर हमने रख दिया है और यहाँ पर थोड़ी सी लाइट की कमी हो रही है फ्रेंड्स, इसलिए ये अच्छा नहीं दिख रहा है, थोड़ा सा काला टाइप का दिख रहा है। अब हमें गैस जलाने के बाद में लगातार इसको चलाते रहना है, बिल्कुल नहीं छोड़ना है, नहीं तो ये साबूदाना है बहुत जल्दी गाढ़ा होने लगता है और नीचे पकड़ लेता है। इसलिए बिल्कुल बराबर से इसको चलाते रहना है। और देख सकते हैं बहुत ही जल्दी ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है, इतना गाढ़ा हो चुका है।
अभी आपको काफ़ी गाढ़ा लग रहा है, बस इसमें दो कटोरी और मैं पानी ऐड कर दूँगी। अभी आपको नहीं दिखाया है मैंने, दो कटोरी और पानी में ऐड कर दूँगी और नहीं भी ऐड करेंगे आप ना तो आठ कटोरी में भी ये बन जाएगा। लेकिन ये अभी आपको काफ़ी गाढ़ा दिखेगा और ज़्यादा जब सिंझा देंगे मतलब इसको पका लेंगे तो ये पतला हो जाता है। फर्स्ट में गाढ़ा हो जाता है, उसके बाद ये और भी पकाएँगे तो ये थोड़ा सा पतला हो जाता है। तो मैं लगातार चलाते हुए इसको पका रही हूँ। यहाँ पर डाल लेंगे हम नमक स्वाद के अनुसार। चम्मच जीरा डाल लेंगे। आपका मन हो तो डालिए, नहीं तो आप सिंपल भी बना सकते हैं। और आधा चम्मच हमने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाला है। आप यहाँ पर चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। मैं ले, लेकिन यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। और लाल मिर्च पाउडर डालने से क्या होता है ना, इसका कलर चेंज हो जाता है। बट मेरे पास नहीं था चिली फ्लेक्स तो मैंने लाल मिर्च पाउडर ही डाल दिया है। और इस सभी चीज़ों को मैं मिक्स कर लेती हूँ। और मिक्स करने के बाद में दो कटोरी मैंने पहले बताया आपको पानी डालना है तो इसी स्टेज पे हम दो कटोरी पानी यहाँ पर इसको ऐड करके और हाई कर देंगे गैस को। और देखिए हाई कर दिया है हमने। दस मिनट के लिए इसी तरह अच्छे से उबाल आने तक हम इसको पकाएँगे। और दस मिनट होने के बाद में लगातार चलाते रहना है आपको। और इस तरह से उबाल आ जाए, दस मिनट पकाइए चलाते हुए और उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे। और देख सकते हैं पहले से ये पतला हो चुका है। तो अब ये रेडी हो गया है, मैं गैस को बंद कर लेती हूँ और इसको ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। ठंडा होने के बाद में हम इसको छत पे ले जाकर पेपर के ऊपर डाल के इसे सुखाएँगे। तो देखिए मैं छत के ऊपर आ गई हूँ लेकर के। ये पहले से कुछ ठंडा हो गया है, लेकिन अभी गर्म ही है और इसको इस तरह से कलछी से डालेंगे। तो बड़ा छोटा जिस तरह को आपको डालना रहे, आप छोटी सी कलछी ले लीजिए और उस तरह से, उसी से इस तरह से डाल करके और उसी से इस तरह से फैला लीजिए, पतला कर लीजिए। तो आप चाहें तो इसको और भी पतला बना सकते हैं, बट पतला ज़्यादा बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये सूखेगा तो खुद ही पतला हो जाता है। तो इसलिए एक कलछी में मैं दो दो पापड़ यहाँ पर मैं डाल रही हूँ। तो इसी तरह से सारा पापड़ यहाँ पर मैंने डाल लिया है और इसको जितना दिन हो सकेगा, जितना दिन ही, दो दिन ही लगा था मेरा पकने, सूखने में। और ये सूख गया है दो दिन के बाद में। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, दो दिन हो चुका है, दो दिन में अच्छे से सूख गया है ये। और थोड़ा सा वो मसाले की वजह से कलर इसका चेंज हो गया है, लेकिन हम इसको ऑयल में फ्राई करेंगे तो ये वाइट हो जाएगा। तो मैं आपको फ्राई करके दिखा रही हूँ। ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था और काफ़ी ऑयल गर्म है और उसमें डाल करके मैं निकाल रही हूँ। तो आप इसको सेकंड भी नहीं लग रहे हैं और ये फटाफट से उग जा रहे हैं, एकदम खिले खिले से पापड़ बन रहे हैं, कितने प्यारे प्यारे देख सकते हैं। तो ये लग नहीं रहे हैं देखने में कि ये साबूदाने के हैं कि ये आलू के हैं। और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आ रहा था, दोनों का फ्लेवर था और कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि ये आलू के हैं कि ये साबूदाने के हैं। तो बहुत अच्छे बने हुए थे पापड़। आप भी फ्रेंड्स एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, इस तरह से आलू और साबूदाने के पापड़ बनाइए, काफ़ी अच्छा लगेगा आपको।
और आपको साबूदाने की, सिर्फ़ साबूदाने की पापड़ चाहिए तो मेरे चैनल पे ऑलरेडी है, आप जा कर के उसे देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप सभी के जब कमेंट आते हैं, प्यारे प्यारे कमेंट्स जब मैं पढ़ती हूँ तो मेरा दिल खुश हो जाता है। और फिर तो क्या मुझे कुछ भी नहीं दिखाई देती है, न किसी की बातें सुनाई पड़ती है और सिर्फ़ काम ही काम मुझे दिखता है। लगता है कि क्या बनाऊँ, कैसे बनाऊँ, क्या क्या आप सभी को बना कर मैं शेयर करूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आप सबको पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।